अगर बलेवुड में आलोकनाथ को बाबू जी का दर्जा दिया गया है तो वही मा के रोल से अपनी करियर की शुरुआत करने वाली एक ट्रेस रीमा लागू को बलेवुड की मा कहा जाता है इंडस्ट्री में शायद ही कोई ऐसी एक ट्रेस हो जिसने मा के किरदार को रीमा लागू से अच्छा किया हो यही वज़य है कि 90 के दशक की अधिकतर फिल्मों में रीमा लागू को हमने मा के किरदार में ही देखा है कयामत से कयामत तक में पहली बार रीमा एक ट्रेस जुही चावला की मा बनी थी और तब से वे लगातार इसी रोल में फिल्मों में नज़र आई हाला की एक बार रीमा ने कुछ एक सपे रिमेंट करते हुए अपने आपको अलग रोल में ढालने की कोशिश की थी लेकिन वे हैसा करने में असपल रही जब रीमा लागू ने फिल्म साजन और मैंने प्यार किया में सल्मान खान की मा का रोल आदा किया था तो उन्हें इंडिस्ट्री ने इसी रूप में अपना लिया 1988 में आई फिल्म रहाई में रीमा लागू का एक अलग अवतार दर्शकों को देखने को मिला इस फिल्म में रीमा लागू ने बॉलिवुड एक्टर नसीरुदीन शा के साथ बहद इंटीमेट सीन दिये थे इस फिल्म में विनोत खना हेमा मालिनी और नसीरुदीन शा के साथ रीमा लागू और नीना गुपता की भी महत्वपून भूमिका थी इस फिल्म में रीमा एक ऐसी महिला का किरदार निभाती है जो की अपने शर्टों पर जीना पसंद करती है रीमा ने इस फिल्म के माध्यम से कुछ अलग करने की कोशिश की फिल्म में वे काफी बिंदास और बोर्ड लोक में नजर आई हाला कि रीमा के इस नए अवतार को दशकों ने नकार दिया इतना ही नहीं इस रोल को लेकर उनकी काफी आलोचनाएं भी की गई रीमा ने अपने आलोचकों को तो किसी तरह शांत करवा लिया लेकिन इसके साथ वह एक बात समझ गई थी कि वो बॉलेवुड में मां से ज्यादा बेहतर और किसी किरदार को नहीं निभा सकती और ना ही लोग उन्हें किसी और किरदार में देखना पसंद करेंगे यही वज़य थी कि वह अपने आपको पूरी तरह सिमा के रोल में फिट कर लिया भले ही आज रीमा लागू हमारे बीच नहीं हो लेकिन अपने फिल्मों के जरिय वो हमेशा हमें याद आती रहेंगी